Hello students, welcome to my YouTube channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं GIC,GGIC pravakta samajshastra का syllabus. GIC,GGIC pravakta का समाजशास्त्र समाजशास्त्र विषय का सिलेबस। तो आइए देख लेते हैं सबसे पहले सिलेबस, फिर परीक्षा पैटर्न की बात करेंगे। तो देख लेते हैं समाजशास्त्र का सिलेबस। सबसे पहले आपका खंड एक है मौलिक समाजशास्त्रीय अवधारणाएं, जिसमें समाजशास्त्र का अर्थ, प्रकृति एवं क्षेत्र। फिर है आपका समाज अवधारणा एवं विशेषताएं। अन्य संबंधित अवधारणाएं आएंगी जैसे संस्था, समुदाय, समिति, संस्थाएं, सामाजिक समूह, परिस्थिति एवं भूमिका, संस्कृति एवं सभ्यता। फिर आपका खंड दो, खंड दो में आपका आएगा सामाजिक प्रक्रियाएं। सामाजिक प्रक्रियाओं में आपका आएगा सहयोग, प्रतिस्पर्धा, संघर्ष, पर संस्कृति ग्रहण, सामाजिकरण, स्तरीकरण एवं विभेदीकरण। फिर है आपका खंड तीन। खंड तीन के अंतर्गत आपका आएगा प्रारंभिक एवं समकालीन सामाजिक विचारक, पश्चिमी विचारक Auguste Comte, Karl Marx, Herbert Spencer, Emile Durkheim, Emile Durkheim, Max Weber. फिर है आपका भारतीय विचारक Radha Kamal Mukherjee, M N Srinivas, G S Ghurye. खंड चार फिर है आपका समकालीन समाजशास्त्रीय सिद्धांत, प्रघटनाशास्त्र एवं लोकविधि विज्ञान, प्रकार्यवाद, संरचनावाद, मार्क्सवाद, संघर्ष सिद्धांत, विनिमय सिद्धांत एवं प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद। फिर है आपका खंड पाँच में आपका आएगा सामाजिक परिवर्तन एवं सामाजिक नियंत्रण। फिर सामाजिक परिवर्तन, अवधारणा, कारक एवं सिद्धांत। सामाजिक नियंत्रण में आपका आएगा अवधारणा, साधन एवं अभिकरण। सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाएं, औद्योगिकरण, नगरीकरण, आधुनिकीकरण, पश्चिमीकरण एवं भूमंडलीकरण। फिर है आपका सामाजिक परिवर्तन एवं सामाजिक नियंत्रण में संचार साधनों की भूमिका। ये आपका खंड पाँच है। खंड छः देख लेते हैं। खंड छः में आपका आएगा भारतीय समाज एवं संस्कृति, जाति, वर्ग, विवाह एवं परिवार, संस्कृतिकरण, धर्मनिरपेक्षीकरण, वृहद परंपरा एवं लघु परंपरा। फिर है आपका सार्वभौमिकीकरण या और है आपका स्थानीयकरण। खंड सात में आपका भारतीय ग्रामीण सामाजिक व्यवस्थाएं, जाति व्यवस्था, जजमानी व्यवस्था, नातेदारी, पंचायती राज व्यवस्था। खंड आठ में है समकालीन भारतीय सामाजिक समस्याएं जैसे निर्धनता, बेकारी, लिंग असमानता, भ्रष्टाचार, कमजोर वर्गों के विरुद्ध अत्याचार, महिला, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग तथा अल्पसंख्यकों की समस्याएं आ जाएगा खंड आठ में। खंड नौ में आपका आएगा सामाजिक अनुसंधान पद्धतियाँ, सामाजिक अनुसंधान अर्थ तथा सामाजिक अनुसंधान के विभिन्न चरण, शोध प्रारूप में अर्थ एवं प्रकार, मयंक संकलन की पद्धतियाँ एवं तकनीकियाँ।
सांख्यिकी विश्लेषण में केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, माध्य, माध्यिका, बहुलक, फिर आपका है मानक विचलन एवं सहसंबंध। तो ये खंड नौ है। तो ये है आपका सिलेबस समाजशास्त्र का GIC,GGIC LECTURER के लिए। आइए अब बात कर लेते हैं हमारे परीक्षा पैटर्न की। परीक्षा पैटर्न क्या रहेगा हमारे परीक्षा का? तो सबसे पहले इसमें होगी हमारी प्री परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा का हम अपना परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम देख लेते हैं। तो सबसे बात कर लेते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रारंभिक परीक्षा में जो हमारे प्रश्न आएंगे उनके बारे में। तो इसमें समान अध्ययन वैकल्पिक विषय का आपका एक प्रश्न पत्र होगा जो वस्तुनिष्ठ व बहुविकल्पी प्रकार का होगा। इसमें प्रश्नों की संख्या होगी 120, जिसमें आपके विषय से संबंधित 80 प्रश्न आएंगे। अर्थात समाजशास्त्र के आप समाजशास्त्र का जो सिलेबस अभी आपको बताया गया उसमें से 80 प्रश्न आएंगे। इसके अलावा सामान्य अध्ययन के 40 प्रश्न आएंगे और कुल प्रश्न पत्र जो होगा वो 300 अंकों का होगा और समय होगा आपका 2 घंटे। तो 80 प्रश्न तो आपके विषय से हो जाएंगे समाजशास्त्र के। 40 प्रश्न जो आपके सामान्य अध्ययन के आएंगे उसके लिए क्या पाठ्यक्रम रहेगा उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो सामान्य अध्ययन का पाठ्यक्रम जो है वो आपका ये है, जिसमें से 11 टॉपिक हैं। इसी विषय क्षेत्र से आपको 40 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से सामान्य विज्ञान के कुछ प्रश्न रहेंगे, भारत का इतिहास से प्रश्न रहेंगे, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति से प्रश्न होंगे, भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार पूछा जाएगा। फिर विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल एवं प्राकृतिक संसाधन पूछे जाएंगे। अधुनातन राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम से प्रश्न होंगे। समान बौद्धिक एवं तार्किक क्षमता, उत्तर प्रदेश की शिक्षा संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार एवं रहन सहन और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशिष्ट जानकारी। फिर आपका आ जाएगा प्रारंभिक गणित, 8वीं स्तर तक की पूछी जाएगी। अंकगणित, बीजगणित और रेखागणित से प्रश्न रहेंगे। और अंतिम है आपका पारिस्थितिकी तथा पर्यावरण से भी कुछ प्रश्न रहेंगे। तो यह है आपका सिलेबस सामान्य अध्ययन का, जो 40 प्रश्न आने हैं आपकी परीक्षाओं में, उसका ये सिलेबस है। अब देख लेते हैं वैकल्पिक विषय। वैकल्पिक विषयों का पाठ्यक्रम मुख्य परीक्षा की भांति होगा। तो जो सिलेबस मैंने आपको बताया प्रारंभ में समाजशास्त्र का, वही सिलेबस आपका प्री परीक्षा में भी होगा और वही सिलेबस आपका मेंस एग्जाम जो होगा, जो प्री में क्वालिफाई होंगे, सेम सिलेबस आपका मेंस एग्जाम के लिए भी होगा। तो जो अभ्यर्थी प्री में पास हो जाएंगे, क्वालिफाई कर लेंगे प्री, तेरह गुण तेरह गुना अभ्यर्थी आपके जो हैं प्री में मेंस के लिए तेरह गुना अभ्यर्थी पास किए जाएंगे। और जो पासिंग जो मार्क लाना अनिवार्य है वो आपका जनरल और ओबीसी के लिए है फोर्टी परसेंट और अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए है थर्टी फाइव परसेंट। जिनके forty percent thirty five percent marks होंगे तभी उनको क्वालिफाई माना जाएगा और उनका नाम मेरिट लिस्ट में आ सकता है, अन्यथा वो अपने आप को बाहर समझें।
तो आइए बात कर लेते हैं अब मुख्य परीक्षा की। मुख्य परीक्षा में क्या परीक्षा पैटर्न रहेगा। और एक बात मैं आपको बता दूं कि प्रारंभिक परीक्षा में वन थर्ड माइनस मार्किंग भी है, तो इस बात का आप लोग विशेष ध्यान रखें कि वन थर्ड माइनस मार्किंग है। अधिक क्वेश्चन अटेम्प्ट ना करें, जो आपको कंफर्म आ रहे हों वही प्रश्न ही अटेम्प्ट करें, अन्यथा उनको छोड़ दें। तो अब बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा की। मुख्य लिखित परीक्षा है तो परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम की। तो मुख्य परीक्षा में आपके दो प्रश्न पत्र होंगे। पहला होगा आपका सामान्य हिंदी एवं निबंध का, जो दो घंटे में आपको देना होगा और पूर्णांक होगा इसका सौ अंक का, ठीक है। और द्वितीय प्रश्न पत्र जो होगा वो आपका विषय से संबंधित होगा। विषय का जो प्रश्न पत्र होगा वो तीन घंटे का होगा और पूर्णांक होगा उसका तीन सौ अंक, ठीक है। तो पहले प्रश्न पत्र में जो सामान्य हिंदी और निबंध आना है ये सभी के लिए अनिवार्य है। इसका सिलेबस देख लेते हैं, पाठ्यक्रम क्या है। तो ये प्रथम प्रश्न पत्र के दो खंड होंगे। प्रथम खंड में आपका सामान्य हिंदी का होगा जो पचास अंक का होगा। इसमें जो पूछा जाएगा आपसे वो है पठित गद्यांश का संक्षेपण, उससे संबंधित प्रश्न, रेखांकित अंशों की व्याख्या एवं उसका उपयुक्त शीर्षक। फिर आपका पूछा जाएगा उसमें व्याकरण, व्याकरण में क्या क्या आएगा, अनेकार्थी शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, तत्सम तद्भव, क्षेत्रीय विदेशी शब्द भंडार, वर्तनी अर्थबोध, शब्द रूप, संधि समास क्रियाएं, हिंदी वर्णमाला, विराम चिन्ह, शब्द रचना, वाक्य रचना, अर्थ मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ, उत्तर प्रदेश की मुख्य बोलियाँ तथा हिंदी भाषा के प्रयोग में होने वाली अशुद्धियाँ। तो ये है सिलेबस आपका प्रथम प्रश्न पत्र का सामान्य हिंदी का। अब देख लेते हैं जो हमारा प्रथम प्रश्न पत्र का जो द्वितीय खंड है वो होगा निबंध का। निबंध में आपको एक हज़ार शब्दों का कोई एक निबंध लिखना होगा। अधिकतम जो इसकी विस्तार सीमा है वो एक हज़ार शब्द होगी। इसके जो लिए अंक निर्धारित हैं वो है पचास अंक का ये होगा, ठीक है। तो इसमें जो विषय क्षेत्र हैं, जो निबंध आपको चुनना है, इनमें से कोई एक निबंध चुनना है और उसी पे आपको एक हज़ार शब्द की निबंध लिखना है। जो क्षेत्र हैं वो है साहित्य, संस्कृति, राष्ट्रीय विकास योजनाएं, क्रियान्वयन, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय समस्याएं, समसामयिक सामाजिक समस्याएं, निदान, विज्ञान तथा पर्यावरण, प्राकृतिक आपदाएं एवं उनके निवारण, कृषि उद्योग एवं व्यापार। तो ये कुल छह क्षेत्र हैं जिनमें से किसी एक क्षेत्र को आपको चुनना है और उस पर ही निबंध लिखना है एक हज़ार शब्दों में। तो ये बात होगी हमारे प्रथम प्रश्न पत्र की जो सामान्य हिंदी और निबंध का है। इसके दो खंड होंगे। प्रथम खंड में ग्रामर पूछी जाएगी आपको, व्याकरण, और दूसरे में दूसरे खंड में आपको निबंध लिखना होगा। अब बात कर लेते हैं सेकेंड पेपर की, द्वितीय प्रश्न पत्र की मेंस के लिए जो हमारा विषय का होगा, तो उसमें किस प्रकार के प्रश्न आने हैं ये आपको बता दूं मैं। तो इसमें आपका पूरा डिस्क्रिप्टिव होगा ये, और इसमें जो कुल प्रश्न होंगे वो बीस होंगे।
और प्रश्न पत्र जो होगा वो तीन खंडों में विभाजित होगा। खंड आ में आपको पाँच प्रश्न आएंगे, पांच सभी सारे प्रश्न जो हैं वो अनिवार्य होंगे। पांच प्रश्न होंगे, उत्तरों की इसकी शब्द सीमा होगी 250 और प्रत्येक जो प्रश्न होगा आपका वो 25 अंक का होगा। ठीक है, तो कुल पाँच प्रश्न हो गए तो वह 125 अंकों का हो गया आपका खंड आ। खंड बा में भी पाँच प्रश्न आएंगे जो लघु उत्तरीय होंगे और उत्तरों की शब्द सीमा होगी 150 और प्रत्येक प्रश्न जो होगा वो 15 अंक का होगा। तो 75 मार्क्स का ये हो गया आपका। फिर खंड सा में आपका आएंगे 10 अति लघु उत्तरीय प्रश्न, उत्तरों की शब्द सीमा होगी 50 और प्रत्येक प्रश्न होगा आपका 10 अंक का। तो ये टोटल ये हो गए आपके 100 मार्क्स। तो टोटल ये हो गया आपका जो द्वितीय प्रश्न पत्र है ये टोटल आपका 300 अंक का हो गया। सेकेंड पेपर विषय का 300 अंक का होगा और जो आपका फर्स्ट पेपर है प्रथम प्रश्न पत्र वो होगा आपका 100 अंक का। 50 अंक की आपकी आएगी ग्रामर और 50 अंक की आपकी आएगी निबंध। तो ये टोटल 400 अंकों का आपका होगा मुख्य लिखित परीक्षा। तो ये है आज का हमारा सिलेबस। अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और आगे भी लोगों को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।